बैंगलोर की इस सॉफ्टवेयर इंजीनियर का ट्वीट देखिए। लिखा है कि मेरे बैंगलोर के मकान मालिक ने बिना किसी वार्निंग के किराया बढ़ा दिया है, जो हमारे रेंट एग्रीमेंट के नियमों का उल्लंघन करता है। जब मैंने उनसे स्पष्टीकरण मांगा तो उन्होंने कहा कि अगर तुमको ये नहीं जमता तो मकान खाली करो और नई जगह ढूंढ लो। ऐसी शिकायतें दिल्ली से सटे नोएडा के भी कई लोगों ने की है। बड़े शहरों में रेंट बढ़ा दिया गया है। रेंट बढ़ाने में समस्या नहीं है, यहाँ समस्या ये है कि रेंट अचानक और बिना किसी वार्निंग के बढ़ा दिया गया है। ये गलत है, गैर कानूनी है। आप में से कई लोग ऐसे हैं जिनके साथ मकान मालिक मनमानी करते होंगे, लेकिन उन्हें ऐसा करने का कोई हक नहीं है। इसलिए किराएदार को अपने अधिकार मालूम होने चाहिए। आप जानते हैं कि आपकी सुरक्षा के लिए आदर्श किराया अधिनियम 2021 नाम से एक कानून है और इसके तहत मकान मालिक अचानक से किराया नहीं बढ़ा सकता। इसके लिए मकान मालिक को तीन महीने पहले ही किराएदार को नोटिस देना होता है। साथ ही किराए की वृद्धि की रकम जो रेंट एग्रीमेंट में पहले से तय की गई है, उससे ज्यादा किराया नहीं वसूला जा सकता। तो किराया कितना बढ़ाया जाएगा, ये भी किराएदार और मकान मालिक की आपसी सहमति के बाद रेंट एग्रीमेंट में दर्ज किया जाना चाहिए। किराएदार से दो महीने से ज्यादा का एडवांस नहीं वसूला जा सकता है और जो भी एडवांस वसूला गया है वह मकान खाली करने के एक महीने के अंदर लौटाना जरूरी है। कई बार किसी ठोस कारण की वजह से आप किराया समय पर नहीं चुका पाए तो घबराए नहीं। अगर ऐसा होता है तो मकान मालिक बिजली और पानी की व्यवस्था किराएदार से नहीं छीन सकता। सुप्रीम कोर्ट बिजली पानी की सुविधा को मूलभूत सुविधा बता चुका है। किराए पर घर चढ़ाने के बाद भी अगर मकान मालिक बिना परमिशन के कभी भी उठे चले घर में घुस जाता है तो ये भी अपराध है। किराए का घर मकान मालिक का है, लेकिन इसका ये मतलब नहीं कि वो बिना किराएदार की अनुमति के घर में घुस जाए। वहीं किराएदार अगर घर पर नहीं है उस समय भी मकान मालिक घर का ताला तोड़कर नहीं घुस सकता। घर का रंग अगर किराएदार के रहते फीका पड़ जाए तो ऐसे में मकान मालिक किराएदार से घर को रंगने के लिए भी बाध्य नहीं कर सकता है। घर के ढांचे से जुड़ी सभी मरम्मत मकान मालिक को ही करवानी पड़ेगी। अगर आपको अचानक से या बिना किसी ठोस कारण दिए ही मकान मालिक घर खाली करने को कहे तो ये भी कानून का उल्लंघन है। आप पूछेंगे कि मकान मालिक क्या ठोस कारण दे सकता है, ये तो बताएंगे ही, लेकिन यही कानून किराएदारों के साथ-साथ मकान मालिक के अधिकारों की भी रक्षा करता है। मान लीजिए पिछले दो महीनों से आप किराया चुकाने में असमर्थ हो जाते हैं या किराए के मकान में कमर्शियल या गैर कानूनी काम करते हैं, संपत्ति को नुकसान पहुंचाने जैसी स्थिति होती है, तो मकान मालिक आपको घर खाली करने के लिए कह सकता है।
मकान मालिक को किराएदार को घर से बाहर निकालने के लिए पंद्रह दिन का नोटिस पीरियड भी देना पड़ता है। मकान मालिक को समय पर किराया लेने का पूरा अधिकार है। किराएदार घर का रख रखाव ठीक से नहीं करता तो मकान मालिक को टोकने का भी पूरा हक है। किराएदार भी एक महीने का नोटिस दिए बगैर अचानक से घर खाली नहीं कर सकता। मकान मालिक रेंट एग्रीमेंट की तय शर्तों के अलावा अतिरिक्त शर्त नहीं जोड़ सकता। लेकिन मान लीजिए कि किसी वजह से मकान मालिक और किराएदार के बीच कोई विवाद हो जाए या किसी एक को लगे कि ये मनमानी है और नियमों का उल्लंघन है, तो ऐसी स्थिति में क्या किया जा सकता है? आपके पास क्या विकल्प है? कानून के अनुसार मकान मालिक या किराएदार किराया प्राधिकरण यानी रेंट अथॉरिटी के पास जा सकता है। यहाँ शिकायत दर्ज हो सकती है। हालांकि ये कानून केंद्र ने बनाया है और अधिकतर राज्यों ने इसे लागू नहीं किया है। हर राज्य का अपना अपना कानून हो सकता है रेंट एग्रीमेंट और बाकी चीज़ों को लेकर, हालांकि उनमें ज़्यादा अंतर नहीं है। रेंट अथॉरिटी के अलावा इस मामले को आप कोर्ट में भी लेकर जा सकते हैं। लेकिन ध्यान रहे, जैसे दुकानदार का सामान लौटाने या शिकायत करने के लिए बिल की ज़रूरत होती है, वैसे ही किराए के मकान के लिए भी रेंट एग्रीमेंट की ज़रूरत होती है। इसलिए ज़रूरी है कि हर किराएदार और मकान मालिक को रेंट एग्रीमेंट बनवाना ही चाहिए। रेंट एग्रीमेंट मकान मालिक और किराएदार एक साथ बैठकर ही बनाएं। उसमें सारी चीज़ें आपसी सहमति से लिखी जानी चाहिए ताकि आगे कोई समस्या ना आए।